इंसान में और कट्टे में कोई फ़र्क? जब से मैं गया हूँ ना LASANI के कट्टे मैंने देखे हैं, तो मुझे तरक्की का मफहूम समझ में आया। कट्टे समझते हैं जो बछड़े नहीं होते, वो बड़े बड़े बकरीद में जो कराची में कटते हैं ना बड़े बड़े। तो ये जो मादी तरक्की है ना, सिर्फ और सिर्फ मादी तरक्की, इस तरक्की की डेफिनेशन यही है। अच्छा खाए, अच्छा पहने, इलाज की अच्छी सहूलत हो, यही है ना भाई, यूरोप में यही तो है। बाकी खुदा क्या कहता है, तौहीद क्या है, रमज़ान क्या है, अल्लाह क्या है, वो, वो एक तरफ, वो, वो मज़हब, वो, वो, हर एक अपना ज़ाती निजी मामला है, पर्सनल। अच्छा इंसान की डेफिनेशन में ये चीज़ें दाखिल ही नहीं है। अच्छा इंसान से कहते हैं thank you से बात शुरू करे, thank you पे बात ख़त्म करे, किसी का दिल ना दुखाए, बस दो चार चीज़ें जो मैनर से जिनका ताल्लुक़ है, बस वो चीज़ें। आप जाएं LASANI और DILPASAND के फार्म हाउस जाएं, मैं कहता हूँ बैल ज़्यादा तरक्की कर रहे हैं वहाँ पे, खुराक अच्छी, मैंने खुद देखा है देसी घी के, मैंने वीडियो बना के अपने चैनल है मेरा mufti tariq masood स्पीचेस के नाम से, आप देखें उस पर इतने बड़े बड़े देसी घी के निवाले बना बना के उन बैलों को सुबह सुबह खिलाए जाते हैं, हज़म करने के लिए फिर चूरन खिलाया जाता है। ऐसी प्रोटीन से भरी हुई खुराक आज मैं और आप नहीं खा रहे हैं। हमारे यहाँ कोरोना की वैक्सीन के नाम पे बहुत हुकूमत आजिज़ आ गई है, अभी तक वैक्सीनेशन का अमल मुकम्मल नहीं हुआ। उन बैलों में जितनी बीमारियों का इम्कान सौ साल बाद भी हो सकता है ना, उसकी भी वैक्सीन उनकी, बोलो ना, वो भी, उसकी भी वैक्सीन हो चुकी है उनकी। समझ रहे हैं कि नहीं समझ रहे? अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है? तो उनकी वो भी वैक्सीन हो चुकी है। नीचे उनको जो रहने का है वो ऐसी भालू मिट्टी जो हमारे लिए कारपेट का काम, यानी हमारा ऐसे जैसे कारपेट, एग्जॉस्ट फैन है, और उन बैलों को जो पाला जा रहा है उसमें टेम्परेचर को भी बेहतरीन मेंटेन रखा जा रहा है। गर्मियों में एसी होता है और सर्दियों में हीटर का इंतज़ाम है। मेरा भांजा मेरे साथ गया था, इतना दुबला पतला सा, मैंने कहा यार इसको भी बांध लो, बताओ हर महीने के पैसे कितने लोग। <laughs> क्या ख्याल भाई, अगर ये आप ये हिसाब इसके साथ हो जाए तो सुभान अल्लाह। तो आप मुझे बताओ, जानवरों के लिहाज से वो कट्टे तरक्की की उरूज पर हैं या नहीं है? तो ये है आज की दुनिया में तरक्की की डेफिनेशन। तो अगर आप अच्छा खा रहे हो, अगर आप अच्छा पहन रहे हो, अगर आपका लाइफ स्टाइल अच्छा है, आप रहते हो अच्छे घर में और आपकी खुराक भी अच्छी है, आपकी बीमारियों का, उनकी बीमारियों का फ़ौरन इलाज होता है, ज़रा सा भी कोई मसला हो फ़ौरन, तो आपके इलाज भी फ्री है। इसको अगर आप तरक्की समझ रहे हो तो आप में और कट्टे में, LASANI के कट्टों में कोई फ़र्क बोलो भाई नहीं है।